हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं ENZYME INHIBITION. एंजाइमोलॉजी की सीरीज में आज हम देखेंगे ENZYME INHIBITION क्या होता है। ENZYME INHIBITION नाम से ही समझ में आ रहा है, इनहिबिट करना। इनहिबिट करना मतलब किसी की भी सिंथेसिस को रोकना या उसको स्टॉप करना या स्लो करना, is called inhibition. Enzyme inhibition मतलब कोई inhibitor ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जो ENZYME की एक्टिविटी को इनहिबिट करते हैं। Inhibitors क्या होते हैं? ENZYME INHIBITION मतलब कोई मॉलिक्यूल जो ENZYME की एक्टिविटी को स्टॉप कर रहा है या उस ENZYME की एक्टिविटी को स्लो कर रहा है, वो क्या कहलाते हैं? Inhibitors. तो inhibition उसी के रिगार्डिंग होगा। Inhibitors, inhibitors मतलब ENZYME की एक्टिविटी को स्टॉप करने वाले मॉलिक्यूल्स क्या कहलाएँगे? Inhibitors. ENZYME INHIBITION के केस में हम देखते हैं कि एंजाइम्स के पास एक एक्टिव साइट्स होती है, ठीक है। कोई भी एंजाइम्स होता है उसके पास एक एक्टिव साइट्स होती है जिसपे आके कोई भी सबस्ट्रेट बाइंड करता है। ये क्या है? उसकी एक्टिव साइट जिसपे कोई भी सबस्ट्रेट आके बाइंड करेगा। इसी एक्टिव साइट्स पे क्या होता है, यदि inhibitor आके बाइंड कर जाएगा तो उसकी एक्टिविटी को कैसा कर देगा? स्टॉप। अब कहाँ कहाँ inhibitors बाइंड कर सकते हैं? क्या केवल ENZYME में एक ही साइट्स होती है जिसपे inhibitors बाइंड करते हैं? यदि बाइंडिंग होती है तो किस बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, वो सब हम स्टडी करेंगे। सबसे पहले ENZYME INHIBITION के केस में कहा जाता है कि ENZYME INHIBITION दो टाइप से होता है, Reversible Inhibition और Irreversible Inhibition. कितने टाइप का होता है ENZYME INHIBITION? दो टाइप से, हमेशा ध्यान रखिएगा। ENZYME INHIBITION टू टाइप का होगा, Reversible Inhibition, Reversible Inhibition और Irreversible Inhibition. Irreversible Inhibition, reversible और इरिवर्सिबल का मतलब क्या होगा, नाम से ही हमें थोड़ा बहुत क्लियर हो रहा है। Reversible Inhibition मतलब वो inhibition जिसमें कहीं ना कहीं वीक बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। ENZYME और inhibitors के बीच में किस बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा? वीक बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। Reversible Inhibition मतलब वापस से उस ENZYME को आप यूज कर सकते हो। यदि inhibitors हट जाएगा, यदि inhibitors डिसोसिएट हो जाएँगे तो वापस से एंजाइम्स क्या रीयूज आ सकता है। इस कारण इस inhibition को क्या कहेंगे? Reversible Inhibition, जिसमें टेम्परेली inhibitors आके बाइंड हो, inhibitors वीक बॉन्ड के थ्रू बाइंड हो और जैसे ही inhibitor का डिसोसिएशन हो वापस एंजाइम्स अपने प्रीवियस कंडीशन में आ जाए, वो क्या होगा? Reversible Inhibition. Irreversible Inhibition मतलब ENZYME और सबस्ट्रेट या inhibitors के बीच में, सॉरी, ENZYME और inhibitors के बीच में कैसे बॉन्ड का, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। वो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड क्या होंगे? कोवेलेंट बॉन्ड। क्या होंगे? Covalent bond. हमें पता है कि कोवेलेंट बॉन्ड ही कैसे होते हैं, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होते हैं। वीक बॉन्ड्स मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक हो गया आपका, वंडरवॉल्स हो गया, वो कैसे आपके वीक बॉन्ड्स।
ठीक है, तो Irreversible Inhibition मतलब कहीं ना कहीं एंजाइम से inhibitors टाइटली बाउंड हो जाते हैं और इस तरह से बाइंड हो जाते हैं कि एंजाइम्स की जो एक्टिव साइट्स है उस पर जो फंक्शनल ग्रुप है उसको भी डिस्ट्रॉय कर देते हैं, या एंजाइम की एक्टिविटी को इतना डिस्ट्रॉय कर सकते हैं कि उस एंजाइम्स को आप वापस से रीयूज नहीं कर सकते। इस कारण क्या कहा जाता है इसे? Irreversible Inhibition. इसमें inhibitors enzymes कैसे, कैसे बाइंड होंगे? वीक बॉन्ड के थ्रू बाइंड होंगे, ताकि आप उस एंजाइम्स को वापस से उस एंजाइम्स का बॉडी में रीयूज हो सके। जैसे inhibitor डिसोसिएट होता है, एंजाइम्स वापस से रीयूज में आ जाएँगे। Irreversible inhibitors में यदि एंजाइम्स inhibitors के साथ टाइटली बाउंड हो जाएँगे तो वो उस एंजाइम्स को ही कहीं ना कहीं डिस्ट्रॉय कर देंगे या उसकी एक्टिविटी को परमानेंटली इनहिबिट कर देंगे। इसी कारण Irreversible inhibitor को सुसाइडल inhibitor भी कहा जाता है। सुसाइडल इनएक्टिवेटर को सुसाइड करने का मतलब उस, आपने उस एंजाइम्स को ही खत्म कर दिया। यदि टाइटली बाउंड हो गया, आपने उस एंजाइम को ही खत्म कर दिया, मतलब उस एंजाइम की परमानेंटली डिस्ट्रॉय कर देना, परमानेंटली डिस्ट्रक्शन हो जाना, इसी कारण इस क्या कहा जाता है? सुसाइडल inhibitor या सुसाइडल Inhibition. ध्यान रखिएगा, सुसाइडल Inhibition किसे कहेंगे? Irreversible Inhibition को। रिवर्सिबल Inhibition कैसे होते हैं? यही रिवर्सिबल Inhibition जनरली फार्माकोलॉजिकली में आपके जितने भी फार्माकोलॉजिकल ड्रग्स है उनके डिजाइनिंग में Irreversible Inhibition के थ्रू ही ड्रग डिजाइन, ऐसा नहीं है। ENZYME INHIBITION पढ़ रहे हैं मतलब कहीं ना कहीं फार्मेसी से रिलेटेड कितनी ही ड्रग्स ऐसी होती हैं जो Inhibition पे बेस्ड होती हैं। हो सकता है कोई एंजाइम्स बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गया हो, हमें उस एंजाइम की एक्टिविटी को कम करना है, एंजाइम की एक्टिविटी को क्या करना है, कम करना है, तो उस केस में आ, उस पेशेंट को या उस पर्सन को वो ड्रग्स दी जा, दी जा, दे दी जाती है जो क्या करे, उस एंजाइम्स पे जाके बाइंड करे और उसे की एक्टिविटी को स्लो करे। तो Inhibition क्या हुआ, एक तरह से आपकी बॉडी में कहाँ कहाँ यूज होता है, Inhibition का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ऐसा नहीं है एक एंजाइम से यदि एक्टिव है तो उसको हमेशा एक्टिव फॉर्म में ही रहना है, हो सकता है उसके inhibitors को बाइंड करके, हम पढ़ेंगे एग्जाम्पल के साथ, inhibitors को बाइंड करके उस एंजाइम की एक्टिविटी को क्या कर दिया जाता है, स्लो कर दिया जाता है या स्टॉप कर दिया जाता है या इनहिबिट कर दिया जाता है। ठीक है, तो Inhibition दो टाइप से, reversible inhibition, irreversible inhibition. Reversible inhibition आज का वीडियो बेस्ड होगा हमारा रिवर्सिबल Inhibition पे। रिवर्सिबल Inhibition थ्री टाइप्स के। रिवर्सिबल Inhibition कितने टाइप के होंगे? थ्री टाइप के, कॉम्पिटेटिव, नॉन कॉम्पिटेटिव और अनकॉम्पिटेटिव। कॉम्पिटेटिव रिवर्सिबल Inhibition को फिर थ्री टाइप में डिवाइड किया गया, competitive inhibition, non competitive inhibition, competitive inhibition, non competitive inhibition और अनकॉम्पिटिटिव Inhibition. अनकॉम्पिटिटिव Inhibition एक होता है, मिक्स्ड Inhibition भी होता है। मिक्स्ड और नॉन कॉम्पिटिटिव में स्लाइटली डिफरेंस होता है। एक क्या होता है, मिक्स्ड Inhibition.
Mixed inhibition. तो inhibition को कितने टाइप्स में डिवाइड किया है हमने? Reversible Inhibition को, जो वीक बॉन्ड के थ्रू बाइंड होते हैं एंजाइम्स के थ्रू, उनको हमने थ्री टाइप में डिवाइड किया गया है, competitive inhibition, non competitive inhibition, uncompetitive basically, और एक फोर्थ टाइप भी होता है इसका जिसे कहा जाता है मिक्स्ड inhibition. ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो inhibition का, Reversible Inhibition का first type competitive inhibition. Enzyme inhibition के इसी केस में हम आगे पढ़ते हैं। Inhibition मतलब ऐसे inhibitors जो enzyme की एक्टिविटी को क्या कर देंगे, स्टॉप कर देंगे, उन्हें क्या कहा जाएगा, inhibitors. मॉलिक्यूल जो enzyme activity को स्लो करते हैं, स्टॉप करते हैं, उन्हें inhibitors कहा जाएगा। Inhibitors के केस में सबसे फर्स्ट inhibition देख रहे हैं Reversible Inhibition. Reversible Inhibition का भी फर्स्ट, अ, टाइप हम स्टडी करने वाले हैं जिसे क्या कहा जाएगा, Competitive Inhibition. ध्यान से समझिएगा बहुत, Competitive Inhibition. Competitive inhibition नाम से ही समझ में आ रहा है हमें थोड़ा तो कि कंपटीशन की बात हो रही है कहीं ना कहीं। बिल्कुल सही, कंपटीशन की ही बात हो रही है। वो मॉलिक्यूल्स या इसमें क्या होगा, कंपटीशन होगा, लेकिन किस किस के बीच में, तो डेफिनेटली inhibitor के कंसंट्रेशन और सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन के बीच में कंपटीशन होगा। बट किसके लिए कंपटीशन होगा, enzyme की एक्टिव साइट पे बाइंड होने के लिए। किस पे, कोई भी enzyme है, सपोज enzyme की एक्टिव साइट पे बाइंड होने के लिए कंपटीशन होगा किस किस के बीच में, यह enzyme से आपका, ये उसकी एक्टिव साइट से, जहां पे कौन आके बाइंड करता है, सबस्ट्रेट आके बाइंड करता है। ये सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल, ठीक है, ये क्या है आपका सबस्ट्रेट, और एक है inhibitor, दूसरा क्या है आपका बेसिकली inhibitor. तो सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन और inhibitor के कंसंट्रेशन के बीच में क्या होगा, कंपटीशन होगा। ध्यान रखिए, ये क्या है आपका सबस्ट्रेट, सबस्ट्रेट, inhibitor और ये enzyme. Enzyme की एक्टिव साइट पे बाइंड होने के लिए सबस्ट्रेट के कंसंट्रेशन और inhibitor के कंसंट्रेशन के बीच में कंपटीशन होगा। इस कंपटीशन में जिसका कंसंट्रेशन ज्यादा होगा वो कहाँ जाके बाइंड कर जाएगा, enzyme की एक्टिव साइट पे। वो कहाँ पर जाके बाइंड कर जाएगा, enzyme की एक्टिव साइट पे। ध्यान से समझिएगा, यदि enzyme सबस्ट्रेट का कंसंट्रेशन ज्यादा है, यदि सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन ज्यादा है तो क्या बनेगा, enzyme substrate complex, enzyme substrate complex, और यही enzyme substrate complex next step में enzyme रीयूज हो जाएगा और हमें किसका, प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा।
बट यदि inhibitor का कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो क्या बनेगा? Enzyme inhibitor complex. क्या बन जाएगा? Enzyme inhibitor complex. ये enzyme inhibitor complex क्या वापस से प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो पाएगा? नहीं। यदि एक बार inhibitor enzyme से बाइंड हो गए तो वो उस enzyme से प्रोडक्ट का फॉर्मेशन नहीं होने देंगे, क्योंकि अब क्या बाइंड हो चुके हैं? Inhibitors. Inhibitors बाइंड हो चुके हैं तो आगे प्रोडक्ट का फॉर्मेशन नहीं होगा। मतलब कॉम्पिटिटिव inhibition जिसमें सबस्ट्रेट और inhibitor के कंसंट्रेशन के बीच में कंपटीशन होता है, किस पे बाइंड होने के लिए? enzyme की एक्टिव साइट पे बाइंड होने के लिए। ध्यान रखिएगा इसमें एंजाइम्स कैसे होंगे? फ्री enzyme से जाके बाइंड होंगे, केवल एक ही एक्टिव साइट प्रेजेंट होगी। अब आप सोच रहे होंगे एक ही तो एक्टिव साइट प्रेजेंट होती है, बिल्कुल डेफिनेटली किसी भी enzyme में एक ही एक्टिव साइट प्रेजेंट होती है। एक्टिव साइट के अलावा जो साइट प्रेजेंट होती है उसे कहा जाता है एलोस्टेरिक साइट। उस साइट को क्या कहा जाएगा? Allosteric site. तो इसमें enzyme और inhibitor के बीच में कंपटीशन होगा कि कौन सबसे पहले enzyme की एक्टिव साइट पे जाके बाइंड करेगा। जिसका कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा वो enzyme की एक्टिव साइट पे जाके बाइंड कर जाएगा। यदि सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन हायर है तो वो enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनाएगा और वो enzyme को किसमें, वो जो भी सबस्ट्रेट है उसको किसमें कन्वर्ट कर देगा? प्रोडक्ट में, और वो enzyme वापस से रीयूज हो जाएगा। यदि इस एक्टिव साइट पे inhibitor जाके बाइंड हो गए, यदि एक्टिव साइट पे कौन जाके बाइंड हो गए? आपके inhibitors जाके बाइंड हो गए, तो inhibitors क्या करेंगे? इस enzyme inhibitor complex बना लेंगे और इस enzyme से अब प्रोडक्ट का फॉर्मेशन नहीं होगा और जो कांस्टेंट यूज होगा उसे कहा जाएगा के आई। जनरली यहाँ क्या होगा? माइकलिस मेंटेंस कांस्टेंट के एम, लेकिन inhibitor के केस में जो कांस्टेंट यूज होता है उसे कहा जाता है के आई। ठीक है, तो प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन अपॉन सबस्ट्रेट जो भी इसका होगा रिजल्ट वो हम देखेंगे कैसा है। तो ये था आपका competitive inhibition. Competitive inhibition के केस में हमने बहुत क्लियरली ये देखा। इसका बेस्ट एग्जांपल हम समझते हैं competitive inhibition के केस में। जनरली मेडिकल थेरेपी में यदि कोई पेशेंट, यदि कोई पर्सन मीथेनॉल को इंजेक्ट कर लेता है, मीथेनॉल इज अ पॉइजनस। अब कैसे पॉइजनस है मीथेनॉल और क्यों पॉइजनस कहा जाता है, किसकी बात कर रहे हैं? मीथेनॉल। यदि किसी पर्सन को मीथेनॉल दे दिया गया है, मीथेनॉल उसने इंजेक्ट कर लिया अपनी बॉडी में, तो वो मीथेनॉल क्या करता है, आपकी बॉडी में प्रेजेंट लीवर का एक enzyme होता है, लीवर में एक enzyme प्रेजेंट होता है अल्कोहल डीहाइड्रोजिनेज। कौन सा enzyme? Alcohol dehydrogenase. Alcohol dehydrogenase क्या करता है? अल्कोहल डीहाइड्रोजिनेज इस मीथेनॉल को कन्वर्ट कर देता है फॉर्मल्डिहाइड में। किसमें कन्वर्ट कर देता है? मीथेनॉल को फॉर्मल्डिहाइड में। फॉर्मल्डिहाइड में कन्वर्ट कर दिया और ये फॉर्मल्डिहाइड बहुत पॉइजनस होता है हमारे टिश्यूज के लिए और अपने आई विजन के लिए भी, इसके कारण ब्लाइंडनेस भी हो सकती है।
ध्यान से समझिए, सपोज किसी पर्सन ने मीथेनॉल इंजेक्ट कर लिया है, मीथेनॉल उसकी बॉडी में इंजेक्ट हो गया है या पॉइजन के फॉर्म में, तब हमारी बॉडी में मीथेनॉल जाते से क्या होता है, लीवर में प्रेजेंट एक enzyme होता है अल्कोहल डिहाइड्रोजिनेज, वो अल्कोहल डिहाइड्रोजिनेज इस मीथेनॉल को किसमें कन्वर्ट कर देता है, फॉर्मल्डिहाइड में। और ये फॉर्मल्डिहाइड किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, टिश्यू डैमेज के लिए। क्या करता है ये फॉर्मल्डिहाइड आगे चल के, टिश्यू डैमेज, ये हमारी बॉडी के टिश्यू को डैमेज कर देगा। ये फॉर्मल्डिहाइड क्या कर देगा, टिश्यू को डैमेज कर देगा। यदि टिश्यू डैमेज होने लगेंगे धीरे धीरे, मतलब कहीं ना कहीं हमारी बॉडी को हार्मफुल इफेक्ट कर रहा है, और किसके लिए, आई में जाके ये किसके लिए, ब्लाइंडनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ब्लाइंडनेस के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है ये फॉर्मल्डिहाइड। ठीक है, अगर ये तो हम अब इसको कैसे रोकेंगे इस फॉर्मूले, सपोज हमें पता पड़ गया किसी पर्सन में पॉइजन है मीथेनॉल, तो अब आप पेशेंट को क्या दिया जाए जिससे ये मीथेनॉल का इफेक्ट कम हो जाए। तो इस कंडीशन में उस पेशेंट की बॉडी में क्या इंजेक्ट किया जाता है, इथेनॉल। इसका सब्सटीट्यूट इस जिसने मीथेनॉल लिया है उसकी बॉडी में क्या इंजेक्ट करेंगे, इथेनॉल। अब इथेनॉल करेगा क्या, इथेनॉल कॉम्पिटिटिव inhibitor होता है अल्कोहल डिहाइड्रोजिनेज के लिए। क्या होता है, कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स, जो क्या करता है, ये मीथेनॉल से फॉर्मल्डिहाइड के प्रोडक्शन को धीरे-धीरे कम करता है। उस कंडीशन में मीथेनॉल या फॉर्मल्डिहाइड आपकी बॉडी से यूरिन के थ्रू क्या होने लगता है, एक्सट्रैक्ट होने लगते हैं। किससे बाइंड होगा, अल्कोहल डिहाइड्रोजिनेज से, क्योंकि ये क्या है, इसका कॉम्पिटिटिव inhibitor है मीथेनॉल का। जैसे ही इथेनॉल इंजेक्ट किया, इथेनॉल ब्लॉक हो गया अल्कोहल डिहाइड्रोजिनेज से, अब मीथेनॉल फॉर्मल्डिहाइड में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा और ये मीथेनॉल आपकी बॉडी से यूरिन के थ्रू एक्सट्रैक्ट होने लगता है, मतलब पॉइजन का इफेक्ट धीरे-धीरे कम होने लगता है। मतलब हम समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं आपके ड्रग सिस्टम में जितने भी ड्रग्स हैं आपकी, उसमें भी inhibition बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। बिल्कुल सल्फा ड्रग्स, वो भी कॉम्पिटिटिव inhibition का ही एग्जाम्पल है। कौन सी drugs, sulpha drugs. Sulpha drugs ये सब हम बाद में डिटेल में पढ़ेंगे जब इसके एप्लीकेशंस पढ़ेंगे। सल्फा ड्रग्स भी कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स का ही एग्जाम्पल्स है। सल्फा ड्रग्स के बाद protease inhibitor, protease inhibitor वो भी किसका एग्जाम्पल है, इनहिबिटर्स, वो भी इसी का एग्जाम्पल है, protease inhibitors. तो ये सब बेसिकली किसके, कॉम्पिटिटिव inhibitor. Competitive inhibitor के केस में सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज का भी एग्जाम्पल बहुत है। सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज क्या करता है, आपके सक्सीनेट, सक्सीनेट है आप जनरली सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज एक enzyme है जो इसके लिए सबस्ट्रेट कौन है, सक्सीनेट। उस सक्सीनेट के कॉम्पिटिटिव inhibitor के लिए एज अ मेलोनेट, ग्लूटारेट, ये क्या है, कॉम्पिटिटिव inhibitor की तरह वर्क करते हैं। ठीक है, तो कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स के बहुत ये सिंपल और बेसिक एग्जांपल है जो हमें ध्यान रखना है मीथेनॉल के केस में, कि मीथेनॉल के केस में कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स क्या होते हैं, इथेनॉल्स।
ठीक है, तो ये कॉम्पिटिटिव इनहिबिशंस था कि कॉम्पिटिटिव इनहिबिशंस में फ्री ENZYME से inhibitors जाके बाइंड करते हैं, सबस्ट्रेट और inhibitor के बीच में कंपटीशन होता है। जब सबस्ट्रेट ENZYME सबस्ट्रेट बनेगा तो ENZYME सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स और प्रोडक्ट यदि inhibitor से बाइंड होगा तो किसी भी प्रोडक्ट का फॉर्मेशन नहीं होगा। इस केस में हम हर एग्जाम्पल में देखेंगे के एम और वी मैक्स वैल्यू। इस केस में जैसे ही inhibitors बाइंड करेगा उसकी के एम वैल्यू इंक्रीज हो जाती है और V max as it is रहता है। के एम वैल्यू कैसी होती है, इंक्रीज हो जाती है और वी मैक्स की वैल्यू कैसी रहती है, सेम रहती है जब inhibitor ना बाइंड हो उस कंडीशन में। एक डायरेक्ट ग्राफ देखते हैं, उसके बाद एक वीडियो बेस्ड होगा आपके ग्राफ पर ही, एक वीडियो टोटली बेस्ड होगा ग्राफ पर, जिसमें हम डायरेक्ट और लाइनवीवर दोनों ग्राफ का कंपैरिजन करेंगे। ये है आपके रिएक्शन वेलोसिटी या सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन, ठीक है, रेट ऑफ रिएक्शन या रिएक्शन वेलोसिटी हम कह सकते हैं, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस। ये विदाउट inhibitors वो सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन जिस पे इनिशियल वेलोसिटी फाइनल वेलोसिटी की आधी रह जाती है, वो सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन जिस पर इनिशियल वेलोसिटी वी मैक्स की आधी रह जाती है, वो क्या कहलाती है उसकी के एम वैल्यू। वो क्या कहलाएगी बेसिकली उसकी के एम वैल्यू। ये इसकी वी मैक्स, ठीक है। अब इसकी हाफ वी मैक्स मतलब वो सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन, ये क्या है उसका के एम। ये नॉर्मल लाइनवीवर, नॉर्मल आपको माइकलिस मेंटेन ग्राफ है, ठीक है, जो हम पढ़ते हैं। रेट ऑफ रिएक्शन है ये, ये सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन है। तो हमने कहा वो सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन जिस पर इनिशियल वेलोसिटी मैक्सिमम वेलोसिटी की आधी रह जाती है, वो क्या कहलाता है उसकी के एम वैल्यू, ठीक है, Michaelis Menten constant K M value कहलाती है। ये तो हमने नॉर्मल देखा विदाउट inhibitor, जब inhibitor आएगा तो ग्राफ कैसा बनेगा वो देखते हैं। Competitive inhibition के केस में, Competitive inhibition के केस में क्या कहा जाता है, वी मैक्स तो सेम रहता है, वी मैक्स कैसा रहेगा, अनचेंज्ड, वी मैक्स में कोई भी चेंज नहीं होता है। के एम वैल्यू कैसी हो जाती है, इंक्रीज, के एम वैल्यू कैसी हो जाती है, इंक्रीज, मतलब एफिनिटी कैसी हो जाएगी, डिक्रीज। के एम वैल्यू बढ़ेगी मतलब एफिनिटी क्या होगी उस मॉलिक्यूल के लिए, कम होती जाएगी ENZYME की। अब इस केस में inhibition के केस में डॉटेड लाइन से रिप्रेजेंट करेंगे, मतलब वी मैक्स तो सेम अचीव हुआ उसे, बट क्या कहा जाएगा, वो सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन जिसपे initial velocity maximum velocity, maximum velocity की आधी रह जाएगी, मतलब कहीं ना कहीं आपका के एम, के एम कैसा हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा inhibitor के केस में। किसके केस में, inhibitor के केस में।
ये था competitive inhibition. Lineweaver plot हम डिटेल में पढ़ेंगे, दोनों प्लॉट का कंपैरिजन देखेंगे, डायरेक्ट प्लॉट क्या होता है, लाइनवीवर प्लॉट क्या होता है। लाइनवीवर प्लॉट से हमें एग्जैक्ट वैल्यू मिल जाती है। एक ओवरव्यू देख लेते हैं लाइनवीवर प्लॉट का। लाइनवीवर प्लॉट क्या होता है, डायरेक्ट आपको वैल्यू पता पड़ती है कि हाँ के एम वैल्यू कैसी होगी, इंक्रीज हो रही है, डिक्रीज हो रही है। हम डिटेल में पढ़ेंगे, बट अभी आपको यहाँ पर थोड़ा सा overview. Lineweaver plot, X axis, Y axis, ठीक है, one upon V naught, one upon K M, one upon substrate concentration, ठीक है। डायरेक्ट ग्राफ मिलेगा, मतलब ये, ये उसकी V max value, one upon V max. Competitive inhibition के केस में कह रहे हैं वी मैक्स सेम रहेगा, मतलब यहाँ पर inhibitors के केस में वी मैक्स तो सेम रहेगा, बट के एम वैल्यू कैसी हो जाएगी, इंक्रीज। तो ये कैसे हो गई, one upon K M value increase. Inhibition के केस में ये वाला ग्राफ कौन सा है, inhibitor वाला, inhibitor वाला, ठीक है। और वी मैक्स की वैल्यू कैसी है, सेम। तो लाइनवीवर प्लॉट आप बिल्कुल चिंता ना करें, इस पे एक वीडियो टोटली बेस्ड होगा दोनों ग्राफ के कंपैरिजन में। लाइनवीवर प्लॉट से क्या होता है, हमें एग्जैक्ट वैल्यू पता पड़ जाती है कि किस वैल्यू पे हाफ वी मैक्स अचीव हुआ है, किस सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन पे के एम वैल्यू इंक्रीज हुई है, डिक्रीज हुई है, ठीक है। बट हमें नोन दोनों ग्राफ होना चाहिए, डायरेक्ट ग्राफ कैसा बनेगा और लाइनवीवर प्लॉट कैसे बनेगा। तो ये था हमारा competitive inhibition, जिसमें हमने देखा कि सबस्ट्रेट और inhibitor के बीच में कंपटीशन होगा, वी मैक्स वैल्यू अनचेंज रहेगी, के एम वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी। क्यों? क्योंकि उसके लिए उसकी एफिनिटी कैसे होने लगेगी, कम होने लगेगी। किन किन के बीच में कंपटीशन होता है, सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन और inhibitor के कंसंट्रेशन के बीच में। जिसमें कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा वो फ्री enzyme की एक्टिव साइट से जाके बाइंड हो जाएंगे। हमने एग्जाम्पल देखा, एग्जाम्पल क्या है वो। अब बात करते हैं हम Non-competitive inhibition की। किसकी बात करेंगे, Non-competitive inhibition. Non-competitive inhibition, Non-competitive inhibitions क्या होते हैं? Non-competitive inhibitions मतलब inhibitors किससे जाके बाइंड होगा, inhibitors फ्री enzyme से भी बाइंड हो सकता है और फ्री enzyme के अलावा enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स से भी बाइंड हो सकता है। कैसे, देखिए ये enzyme है आपका, कोई भी enzyme हो, enzyme के पास enzyme की एक्टिव साइट के अलावा एक अदर साइट्स भी होती है जिसे कहा जाता है एलोस्टेरिक साइट। एक अदर साइट्स भी होती है जिसे क्या कहा जाएगा, एलोस्टेरिक साइट। ये उसकी क्या है, एलोस्टेरिक साइट, और ये क्या है उसकी एक्टिव साइट।
वही सबस्ट्रेट रहेगा आपके पास, ठीक है, और इनहिबिटर्स भी है, सबस्ट्रेट भी है और इनहिबिटर्स भी है। Non-competitive inhibitions में क्या होता है, यदि सबस्ट्रेट inhibitor दोनों हैं तो क्या हो सकता है कंडीशन, enzyme प्लस सबस्ट्रेट, तो क्या बन जाएगा, enzyme से सबसे पहले सबस्ट्रेट आके बाइंड कर दिया तो enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, और ये किसको कन्वर्ट कर देगा, enzyme को वापस रीयूज हो जाएगा और प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर देगा। यदि inhibitor आके बाइंड कर गया तो क्या बन जाएगा, enzyme inhibitor कॉम्प्लेक्स, और ये enzyme inhibitors वापस प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा क्या, नहीं। अब ऐसा भी तो हो सकता है पहले inhibitor आके बाइंड कर जाए तो enzyme inhibitor कॉम्प्लेक्स बन जाए, उसके बाद जाके सबस्ट्रेट बाइंड करे एक्टिव साइट पे, ठीक है, मतलब सबस्ट्रेट बाइंड किया तो क्या बन जाएगा, enzyme substrate inhibitor complex. I hope आपको क्लियर होगा क्या हो रहा है। सबसे पहले हो सकता है सबस्ट्रेट आके बाइंड करे enzyme के एक्टिव साइट पे, तो क्या बन गया, enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स। जैसे enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बना, enzyme प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो गया, enzyme रीयूज हो गया। नेक्स्ट कंडीशन क्या हो सकती है, inhibitor पहले आके बाइंड कर जाए एलोस्टेरिक साइट पे, ठीक है, inhibitor बाइंड कर गया तो enzyme inhibitor कॉम्प्लेक्स बन गया। जैसे ही inhibitor बाइंड करता है, inhibitor क्या करता है, एक्टिव साइट में कुछ मॉडिफिकेशन कर देता है, तो मॉडिफिकेशन हो गए, सबस्ट्रेट आके बाइंड करेगा तो enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स तो बनेगा, बट अब इस कॉम्प्लेक्स से प्रोडक्ट का फॉर्मेशन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि inhibitor ने क्या कर दिया है, उसकी एक्टिव साइट में चेंजेस कर दिए, जिसके कारण सबस्ट्रेट प्रॉपरली अटैच नहीं हो पाएगा। अब थर्ड कंडीशंस क्या हो सकती है, हो सकता है फर्स्टली enzyme सबस्ट्रेट बाइंड कर जाए एक्टिव साइट से, तो enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बने। नेक्स्ट स्टेप में आप क्या आएगा, inhibitor, inhibitor आ जाएगा, तो क्या बन जाएगा, same enzyme substrate inhibitor complex. ये भी प्रोडक्ट का फॉर्मेशन नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि हो सकता है enzyme सबस्ट्रेट से पहले तो बाइंड कर गया है, जैसे ही inhibitor बाइंड किया उसने उसकी एक्टिव साइट में चेंज किए, उसके कन्फर्मेशनल चेंजेस हुए, वो सबस्ट्रेट enzyme प्रोडक्ट मतलब सबस्ट्रेट और enzyme प्रॉपरली अटैच नहीं हो पाए और प्रोडक्ट का फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा। तो ये था बेसिकली Non-competitive inhibition, जिसमें किससे अटैच हो सकता है, कोई भी inhibitor enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स या फ्री enzyme दोनों से बाइंड हो सकता है। Inhibitor किस किस से बाइंड हो सकता है, फ्री enzyme से भी बाइंड हो सकता है ई, या किस किस से, enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स से भी बाइंड हो सकता है, दोनों से अटैच हो सकता है inhibitor. ठीक है, इस केस में क्या होगा, इस केस में केएम की वैल्यू तो सेम रहती है, बट वी मैक्स कैसा हो जाता है, डिक्रीज। केएम की वैल्यू तो क्या रहेगी, अनचेंज्ड, केएम की वैल्यू रहती है अनचेंज्ड, और वी मैक्स कैसा हो जाता है, डिक्रीज। वी मैक्स कैसा हो जाएगा, डिक्रीज।
होना ही है, क्योंकि सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन आप कितने ही बढ़ाते जाओ inhibitor उससे बाइंड है, inhibitor उसकी एक्टिव साइड में चेंज कर रहा है, जिसके कारण वो वी मैक्स तो अचीव कर ही नहीं पाएगा। तो के एम की वैल्यू कैसी रहती है? अनचेंज्ड, बट वी मैक्स कैसा हो जाता है? डिक्रीज हो जाता है। ग्राफ कैसा बनेगा वो देख लेते हैं। डायरेक्ट प्लॉट और आपका inhibitor के साथ प्लॉट कैसा होगा, चले देखते हैं। डायरेक्ट प्लॉट और inhibitor के साथ प्लॉट कैसा होगा। Rate of reactions, substrate concentration, ठीक है, सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन और rate of reaction, initial velocity. ये क्या है आपका माइकलिस मेंटेन ग्राफ, जिसमें वी मैक्स अचीव हुआ, ठीक है, के एम वैल्यू। अब इस केस में के एम वैल्यू तो अनचेंज रहेगी, मतलब सपोज ये आपकी के एम वैल्यू आई है तो के एम वैल्यू तो सेम यही रहेगी, बट वी मैक्स की वैल्यू कैसी हो जाएगी? कम हो जाएगी। वी मैक्स की वैल्यू कैसी हो गई? डिक्रीज हो गई। वी मैक्स कैसा हो गया? डिक्रीज inhibitor के केस में। लाइन वीवर प्लॉट देख लेते हैं। लाइन वीवर प्लॉट कैसे बनेगा? लाइन वीवर प्लॉट ये आपका, ठीक है, ये one upon V naught, one upon substrate concentration, ठीक है, ये one upon K M value minus, अब वी मैक्स के एम के वैल्यू कैसी रहेगी? सेम रहेगी, मतलब के एम वैल्यू अनचेंज्ड, तो इस ग्राफ में रिप्रेजेंट करेंगे के एम वैल्यू अनचेंज्ड, तो ग्राफ रिप्रेजेंट करेगा ये, और वन अपॉन we not की वैल्यू कैसी हो जाएगी? डिक्रीज, तो वन अपॉन we not की वैल्यू कैसी हो गई? डिक्रीज। के एम कैसा रहा? सेम inhibitor के केस में। तो ये था आपका Non-competitive Inhibition के Non-competitive Inhibition क्या होगा। अब बात करते हैं Uncompetitive Inhibition की। Uncompetitive Inhibition, Uncompetitive Inhibition कैसे होगा? तो Uncompetitive Inhibition की बात करते हैं। Uncompetitive Inhibition वो inhibition होगा जिसमें inhibitor किससे बाइंड होगा? Enzyme, enzyme substrate complex से ही बाइंड होगा। Uncompetitive Inhibition, इसकी कंडीशन ही है कि कोई भी inhibitor डायरेक्ट फ्री enzyme से बाइंड ना होते हुए enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स से ही बाइंड होगा। मतलब सबसे पहले enzyme, enzyme की ये क्या है? एक्टिव साइट, और ये है इसकी एलोस्टेरिक साइट। ये सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन और ये inhibitor सबस्ट्रेट, और ये क्या है आपका सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन, inhibitor कंसंट्रेशन। अब inhibitor कब बाइंड होगा? जब सबस्ट्रेट उससे जाके बाइंड हो जाएगा, मतलब enzyme plus substrate, enzyme substrate complex, और ये किसका फॉर्मेशन करेगा? प्रोडक्ट का, और enzyme रीयूज।
Uncompetitive inhibition में inhibitors केवल उसी प्रोडक्ट से या उसी तभी enzyme से बाइंड करेगा जब enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। उस कंडीशन में क्या होगा, अब enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बन गया, अब inhibitor आके बाइंड कर जाएगा, तब किसका प्रोडक्शन हो जाएगा, enzyme सबस्ट्रेट inhibitor complex. और ये क्या प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करेगा? नहीं। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि inhibitor सबस्ट्रेट की एक्टिव साइड में मॉडिफिकेशन कर देता है, जिसके कारण क्या होगा, सबस्ट्रेट से प्रोडक्ट का फॉर्मेशन नहीं होगा। तो इस केस में हमने देखा कि क्या है, सबसे पहले enzymes पे क्या उन जाके बाइंड होगा, सबस्ट्रेट, फिर नेक्स्ट स्टेप में किससे बाइंड होगा, inhibitor से। नॉन कॉम्पिटिटिव और अनकॉम्पिटिटिव में क्या डिफरेंस है? नॉन कॉम्पिटिटिव में वो फ्री एंजाइम्स और enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स दोनों से बाइंड हो जाता है, बट इस केस में ओनली inhibitor किससे बाइंड होगा, enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स से ही बाइंड होगा। ये डिफरेंस है। नॉन कॉम्पिटिटिव में वो फ्री enzyme से भी बाइंड हो जाएगा यदि enzyme के पास सबस्ट्रेट ना जुड़ा हो, बट अनकॉम्पिटिटिव में वो तभी बाइंड होगा जब enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बन गया हो। इस केस में वी मैक्स की वैल्यू और के एम वैल्यू दोनों डिक्रीज होगी। वी मैक्स भी डिक्रीज होता है और के एम की वैल्यू भी डिक्रीज होती है। ठीक है, वी मैक्स भी कम होगा और के एम भी कम होगा। ग्राफ देख लेते हैं अनकॉम्पिटिटिव inhibition के केस में ग्राफ कैसे बनेगा। दोनों ग्राफ देखते हैं। आपको अपकमिंग वीडियोस जो होंगे वो डिटेल में दोनों ग्राफ के detail study Michaelis Menten constant के साथ कैसे होगा वो सब भी डिटेल डिस्क्रिप्शन होगा। देखिए ये है आपका rate of reaction, substrate concentration, Michaelis Menten constant, V max, okay, initial velocity, substrate concentration. अब क्या होगा यदि क्या बाइंड हो जाए, inhibitors बाइंड हो जाए तो उस कंडीशंस में क्या होगा। हमने देखा वी मैक्स भी कम हो रहा है और के एम भी कम हो रहा है, ये inhibitor के केस में। ठीक है, वी मैक्स, अब इस केस में ये इसकी हाफ वैल्यू, सपोज ये इसका वी मैक्स है तो ये इसका के एम, तो ये के एम inhibitor के केस में, और ये के एम किस केस में है आपका, ये के एम, के एम किस केस में आया आपका, विदाउट inhibitor के केस में। तो के एम की वैल्यू भी डिक्रीज होगी और वी मैक्स की वैल्यू भी डिक्रीज होगी। तीनों के केस में ध्यान रखिए, कॉम्पिटिटिव, नॉन कॉम्पिटिटिव और अनकॉम्पिटिटिव। कॉम्पिटिटिव, नॉन कॉम्पिटिटिव और अनकॉम्पिटिटिव। कॉम्पिटिटिव के केस में क्या होगा, के एम की वैल्यू इंक्रीज होगी, वी मैक्स अनचेंज्ड होगा। कॉम्पिटिटिव के केस में देख लिया हमने, नॉन कॉम्पिटिटिव के केस में क्या होगा, के एम रिमेन सेम रहेगा और वी मैक्स की वैल्यू कैसी होगी, डिक्रीज होगी। अनकॉम्पिटिटिव के केस में दोनों वैल्यू डिक्रीज होगी। इसका भी लाइन वीवर प्लॉट देख लेते हैं हम। दोनों की वैल्यू डिक्रीज होना मतलब पैरेलल लाइंस मिलना। ये आपका विदाउट inhibitor और ये आपका विथ inhibitor. ओके, ये इसका one, one upon V max, ठीक है, one upon K M value, ये इसका वन अपॉन we not, ठीक है, ये इसका मतलब दोनों की वी मैक्स वैल्यू और के एम वैल्यू कैसे हुई, डिक्रीज हुई। तो ये थे आज के inhibitions, competitive, uncompetitive, non competitive. इसी वीडियो के रिगार्डिंग आपके पास नेक्स्ट कमिंग वीडियो भी आएगा जिसमें तीनों की माइकलिस मेंटेन के साथ इक्वेशन शेयर की जाएगी, क्या होगी इक्वेशन, क्या डिफरेंसेस होंगे, वो सब हमारे आने वाले वीडियोस में प्लॉट और डिटेल में स्टडी किया जाएगा, प्लॉट्स कैसे बनेंगे, क्या क्या डिफरेंसेस होंगे, सब चीज। यदि ये वीडियो आपकी स्टडी के लिए हेल्पफुल है तो प्लीज वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। Thank you.